अब Bihar में covid-19 की टेस्टिंग रैपिड एंटीजन किट से की जाएगी। इस रैपिड एंटीजन किट से टेस्टिंग का बड़ा फायदा यह है कि जहां पहले कोरोना जांच की रिपोर्ट आने में एक से दो दिन लग जाते थे, वहीं रैपिड एंटीजन किट के माध्यम से मात्र आधे घंटे में कोरोना की रिपोर्ट आ जाएगी। Bihar में पटना पहला जिला बना है जहां रैपिड एंटीजन किट के द्वारा जांच शुरू हो गई है। अन्य जिलों में भी जल्द ही इस किट के द्वारा covid-19 जांच की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। हालांकि इस संबंध में एक और जानकारी आपको दे दूं कि इस रैपिड एंटीजन किट से सभी covid-19 मरीजों का जांच नहीं किया जाएगा, क्योंकि यह एक निश्चित संख्या में ही उपलब्ध है, इसलिए इस किट से जांच के लिए एक प्रायोरिटी दायरा बनाया गया है। पटना के डीएम कुमार रवि ने बताया है कि इस किट से सिर्फ एसिम्प्टोमेटिक मरीजों यानी जिनमें कोरोना का लक्षण नहीं दिखता है और हाई रिस्क कंटेक्ट में आए यानी कंटेनमेंट जोन के मरीजों की ही जांच की जाएगी। भारत के अन्य राज्यों में रैपिड एंटीजन किट से जांच काफी पहले हो रही है। 15 जून से भारत के कई हिस्सों में इसके माध्यम से जांच हो रही है, लेकिन Bihar में इस किट को आने में लगभग एक महीना लग गया। अब यह भी जान लेते हैं कि इस रैपिड एंटीजन किट से जांच कैसे होती है, लेकिन उससे पहले आप रैपिड एंटीजन का मतलब समझ लीजिए। रैपिड का मतलब आपको मालूम होगा, जब कुछ तेजी से होता है तो उसके लिए हम रैपिड शब्द का इस्तेमाल करते हैं। वहीं जब शरीर में कोई भी बाहरी चीज आती है जैसे वायरस, बैक्टीरिया या कोई इन्फेक्शन, तो उस बाहरी चीज को एंटीजन कहते हैं। यानी रैपिड एंटीजन टेस्ट का मतलब है तेजी से उस बाहरी इन्फेक्शन की जांच। अब आते हैं इसके जांच करने की प्रक्रिया पर। जिस व्यक्ति की जांच करनी होती है उसके नाक और गले से स्वाब यानी गले से लार और अगर नाक से लिया जा रहा है तो नाक के भीतर पाए जाने वाला तरल एक पतली सी नली से थोड़ा सा सैंपल के तौर पर लेते हैं। इस तरल को टेस्ट किट पर डाला जाता है। यह टेस्ट किट थोड़ी देर में बता देती है कि जिस व्यक्ति का सैंपल है उसमें coronavirus है या नहीं। इस एंटीजन टेस्ट में लगभग 30 मिनट लगते हैं। अगर एंटीजन टेस्ट में टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव आया तो उसे पक्का रिजल्ट मान लिया जाएगा और व्यक्ति का कोरोना ट्रीटमेंट शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन एंटीजन टेस्ट निगेटिव आया तो पक्का होने के लिए एक बार आरटीपीसीआर टेस्ट किया जाएगा। अब तक Bihar में आरटीपीसीआर से ही कोरोना टेस्ट किया जा रहा था। आरटीपीसीआर टेस्ट को भारत में कोरोना की पक्की जांच यानी 100% सही रिपोर्ट देने वाला माना जाता है। Bihar में कोरोना पॉजिटिव मरीजों के मिलने की रफ्तार काफी ज्यादा बढ़ गई है, इसलिए रैपिड एंटीजन किट से जांच मरीजों को जल्दी पहचानने में एक अच्छा विकल्प होगा। हालांकि जरूरी है कि रैपिड एंटीजन किट से जांच के लिए जो प्रायोरिटी दायरा बनाया गया है उसे और बढ़ाया जाए, तब यह और ज्यादा कारगर साबित हो सकता है। खबरों से अपडेट रहने के।